madhya pradesh विधानसभा चुनाव को लेकर होने वाले मतदान में अब कुछ दिन बचे हैं। वहीं वोटिंग से पहले केंद्रीय मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने बड़ा बयान दिया। पटेल का कहना है कि विपक्षी कांग्रेस पार्टी के विपरीत भारतीय जनता पार्टी madhya pradesh विधानसभा चुनाव सामूहिक नेतृत्व में लड़ रही है और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान राज्य के सबसे लोकप्रिय नेता हैं। पहली बार विधानसभा चुनाव लड़ रहे पटेल ने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि आज राज्य में कांग्रेस के दो ही नेता हैं, दिग्विजय सिंह और कमलनाथ, और दोनों की रुचि केवल अपने बेटों को सेट करने में है। नरसिंहपुर से बीजेपी उम्मीदवार प्रहलाद सिंह पटेल का कहना था, दोनों को ही चुनाव से मतलब नहीं है और ना ही चुनाव जीतने में उनकी कोई रुचि है। कांग्रेस पर जिसका कब्जा हो ये उसकी लड़ाई लड़ रही है, जबकि हम सब यहाँ सामूहिक नेतृत्व के साथ अखंड विजय के लिए मैदान में हैं। पटेल ने कहा कि कांग्रेस के उम्मीदवारों की पहली सूची जारी होने के बाद से ही वहां घमासान मचा हुआ है। उन्होंने कहा कि दोनों कमलनाथ और दिग्विजय सिंह एक साथ किसी मंच पर नहीं दिखे,
कि हमें रोटी भी चाहिए लेकिन राम भी चाहिए। कांग्रेस क्या बोलती है? कांग्रेस तो कहती है राम थे ही नहीं। ये शपथ पत्र दिया है कांग्रेस की सरकार ने। जरा कांग्रेसियों से पूछिए, क्या ना वो प्रह्लाद पटेल आके बोल रहे थे, सही बोल रहे थे कि झूठ बोल रहे थे? पूछ लो। जब इतने झूठ बोलते हैं कांग्रेसी, तो मेरी सच्ची बात का जवाब दे दो कि राम के बारे में तुम्हारी धारणा क्या है। तुम भगवान, हम तो भगवान मानते, हम विरोध में थे तब भी जय श्री राम कहते थे, आज सरकार में है तब भी जय श्री राम कह रहे हैं। और अभी 22 जनवरी आने वाली है, राहुल गांधी कांग्रेस के नेता हैं, वो हमसे पूछते थे भाजपा वाले मंदिर बनाएंगे लेकिन तारीख नहीं बताएंगे। राहुल बाबा, तारीख आ गई है 22 जनवरी, 500 साल बाद, 500 साल पहले गुलाम मुगलों ने हमारे राम मंदिर को तोड़ा था। रामलला थे नहीं, टेंट में रहे देश की आजादी के 75 साल बाद तक।
आज भी नहीं दिख रहे हैं। पटेल से जब राज्य में सत्ता विरोधी लहर संबंधी सवाल किया गया तो उन्होंने इसे घिसी-पिटी बात करार दिया और इसे कांग्रेस की ओर से एक झूठा विमर्श गढ़ने का प्रयास बताया। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व वाली सरकार में राज्य मंत्री रहे पटेल ने कहा कि बीजेपी सरकारों द्वारा गरीब कल्याण और महिला सशक्तिकरण के लिए किए गए कार्य ऐसे दो मुख्य स्तंभ हैं जो पार्टी की सत्ता में वापसी सुनिश्चित करेंगे। आपको बता दें कि पटेल को बीजेपी ने नरसिंहपुर जिले की नरसिंहपुर विधानसभा सीट से उम्मीदवार बनाया है। ये पूछे जाने पर कि इतना लंबा अनुभव लेकिन पार्टी ने उन्हें विधानसभा चुनाव के मैदान में उतार दिया, इसका क्या संदेश है? जवाब में पटेल ने कहा, बीजेपी का शीर्ष नेतृत्व जो फैसला करता है वो सर्वश्रेष्ठ होता है। तो ये थी madhya pradesh में चल रही राजनीतिक हलचल। ऐसी और भी हलचलों को देखने के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें हमारा चैनल भारत एक्सप्रेस madhya pradesh. नमस्कार।